शुभ प्रभात बच्चों, आज की वीडियो में हम एक नई मात्रा का प्रारंभ करेंगे। हम आज अंक की मात्रा को सीखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। अंक की मात्रा में मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जब मात्रा की ध्वनि, हर मात्रा की अपनी एक ध्वनि होती है और जब मात्रा की ध्वनि नाक और मुँह दोनों से निकले तब अंक की मात्रा का प्रयोग किया जाता है। यानी कि अंग, अगर आप अंग बोलेंगे तो आपकी नाक और मुँह दोनों से ही ध्वनि निकलेगी। इससे आप पहचान सकते हैं कि यहाँ पर अंग की मात्रा का प्रयोग होगा। अब आज आगे हम ये देख लेते हैं कि मात्रा जो है ये कैसे लगती है। देखिए, आपको ये याद रखना है कि जो अंक की मात्रा है ये अंक की मात्रा का शब्द है और ये इसके ऊपर लगने वाली मात्रा है। मात्रा, अंक की मात्रा आपको हमेशा ये याद रखना है कि जो अंक की मात्रा होती है वो शब्दों के यानी वर्णों के ऊपर लगती है बिंदी के रूप में। ठीक है, ये आपको याद रखना है कि अंक की मात्रा शब्दों के ऊपर बिंदी के रूप में लगाई जाती है और नाक और मुँह से जब ध्वनि प्रॉपर हमें मिलती है तब हम ये समझ जाते हैं कि यहाँ अंक की मात्रा का प्रयोग होगा। आगे देखते हैं कि अगर हम यहाँ पर देखें तो कुछ पिक्चर यानी इमेजेस बनी हुई हैं और वहाँ पर हमें अंक की मात्रा लगाकर आगे वर्ड्स पर अर्थपूर्ण शब्दों को बनाना है। तो देखिए हम ये देखिए, ये मंदिर का चित्र है और यहाँ लिखा है मदिर। तो आप समझ पा रहे होंगे कि मंदिर में हमारी जो अंक की मात्रा है वो आपकी यहाँ आएगी यानी माँ के ऊपर। ठीक है, तो ये हो गया आपका मंदिर। अब ये है हंस, हंस, ह न स, यानी हंस, हा पर जो मात्रा आ रही है वो अंक की मात्रा आ रही है, इसलिए अंक आ पर हम एक बिंदी को प्लेस कर देंगे यानी हंस। आगे देखते हैं घंटी, घन घंटी यानी घ, घा पर अंक की मात्रा और टा, टा पर बड़ी की मात्रा पहले से यहाँ पे लगी हुई है तो घा, घा पर हमें अंक की मात्रा लगानी है, घंटी, ये इसका सही उच्चारण है। आगे देखते हैं पंखा, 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 पा पर अंक की मात्रा, पंखा। ठीक है, तो ये हो गया आपका पंखा। फिर है पलंग, तो देखिए पलंग, ना पा पर ये मात्रा आ रही है ना ही गा पर आ रही है, ला के ऊपर हमें अंक की मात्रा समझ में आ रही है तो हम जो अंक की मात्रा है वो ला पर प्लेस करेंगे, पलंग। समझ पा रहे हैं? इसी तरह से आगे देखिए जंगल, जंगल, जा पर अंक की मात्रा है। जब भी आप शब्दों को पढ़ेंगे आपको याद रखना है कि हर बार आपको शब्दों को अंक की मात्रा का जो उच्चारण करना है वो आपको सही से करना है। जैसे मंदिर, हंस, घंटी, पंखा, पलंग, जंगल। इस तरह से आपको मात्रा का उच्चारण करना है, जिससे आपको जल्दी ही समझ में आ जाएगा। अंक की मात्रा के कुछ ये शब्द यहाँ पर दे रखे हैं, जिन्हें हम देख लेते हैं। अंक की मात्रा के शब्द हैं, देखिए पंच पंच, मंच, अंत, संग, हंस, पंत, अंडा, बंद, पंथी। यहाँ पर हर बार आपको अंक की मात्रा को प्रॉपर तरीके से यानी सही उच्चारण के साथ बोलना है। पंच, मंच, अंत, इसमें आपको कोई भी मिस्टेक नहीं करनी है। आगे देखते हैं, एक मात्रा की जो जंगल की सैर हमारे यहाँ चैप्टर दे रखा है हमारी साक्षी बुक में, वहाँ पर जंगल की सैर जो अंग की मात्रा का पाठ है उसे हम उसकी कहानी को पढ़ लेते हैं। कहानी में दिया गया है कि एक दिन अंकुर अपने, एक दिन जी, एक दिन अंकुर अपने अंकल आंटी के साथ जंगल में गया। जंगल में रंग बेरंगी चिड़ियों के चहकने की आवाज़ें आ रही थीं। पूर्ण विराम। बंदर अंगूर खा रहे थे। पूर्ण विराम। सुंदर हंस पानी में तैर रहा था। जंगल में एक मंदिर था। पूर्ण विराम। अंकुर ने मंदिर में शंख और घंटा बजाया। पूर्ण विराम। इस तरह से आप देख रहे होंगे कि जितने भी वर्ड मैंने सर्कल लगाए हैं सारे अंक की मात्रा के शब्द हैं, जैसे कि अंकुर, अंकल, आंटी, जंगल में रंग बिरंगी चिड़ियों, आवाजें, अंगूर, बंदर, सुंदर, हंस, मंदिर, शंख, घंटा, ये सारे शब्द जो हैं वो अंग की मात्रा के शब्द हैं। तो आई होप आपको वीडियो प्रॉपर तरीके से मात्रा आपको क्लियर हो गई होगी। Thanks for watching. If you like this video please do subscribe my channel, press the bell icon and don't forget to share with your friends. Thank you. Have a nice day.